सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज के वीडियो में हम बात करेंगे छात्रवृत्ति से संबंधित कुछ समस्याओं के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि छात्रवृत्ति वाले मॉड्यूल के लिए रिजल्ट किस प्रकार से अपडेट करें और इसके लिए स्कॉलरशिप पोर्टल पर एक नया मॉड्यूल दिया गया है, उसके बारे में जानेंगे। इसके अलावा हम जानेंगे कि कौन-कौन सी योजनाएं हैं जो केंद्र परिवर्तित है, यानी जिसमें विद्यार्थी का खाता चाहिए आधार से सीडेड और जन आधार वाले खाते में वो स्कॉलरशिप नहीं आती है, तो उसके बारे में जानेंगे। और यदि ऑटो अप्लाई कोई फॉर्म हो गया है तो किस प्रकार से उसको रिजेक्ट करना है, ये आज के वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत ही यूजफुल जानकारी होगी। तो सबसे पहले हम चलेंगे सलाह दर्पण पोर्टल पर, लॉगिन कर लेंगे और यहाँ पे जो योजनाएं दिख रही है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। योजनाओं के बाद नीचे चलेंगे हम छात्रवृत्ति में। यहाँ पे छात्र बहुत सारी योजनाएं आपको दिखाई देगी। इसमें से आपको चलना है छात्रवृत्ति वाले में, क्लिक करना है। नीचे यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है स्टूडेंट स्कॉलरशिप न्यू पोर्टल, यहाँ पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे go to beneficiary scheme portal, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से सबसे पहले हमें सेलेक्ट करना है सेशन, उसके बाद में pre matric scholarship या पोस्ट मैट्रिक, जिसके लिए भी आप काम करना चाह रहे हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे, सबमिट करेंगे। यहाँ पे कुछ निर्देश है, यहाँ पे दे रखा है कि रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक पोर्टल पर ऑटो अप्लाई का काम चलता है, तो उस दौरान आप अप्लाई ना करें। यदि आपको मैनुअली अप्लाई करना है तो आप दिन में कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपको, डैशबोर्ड है, स्टूडेंट एलिजिबिलिटी है। तो पहले हम स्टूडेंट एलिजिबिलिटी में देखते हैं। स्टूडेंट स्टेटस और result percentage status is showing cross sign, then please got to class result for scholarship menu and update students result status and percentage. तो क्लास रिजल्ट वाले जो मॉड्यूल दिया गया है उसमें आपको जाना है। तो पहले हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर क्रॉस आ रहा है, उनको देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे हम स्कीम सेलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे क्लास और नीचे शो स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए कई बच्चों के रिजल्ट जो लास्ट वाला यहाँ पे कॉलम है इसमें रिजल्ट में क्रॉस आ रहा है, तो इस क्रॉस को किस प्रकार से हम हटाएंगे। और अन्य जानकारियाँ भी में भी यदि क्रॉस है, जैसे कास्ट में बच्चों की क्रॉस आ रही है तो कास्ट में तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। कास्ट हम जिस भी कास्ट को सिलेक्ट करते हैं उसके अलावा सारी कास्ट के लिए क्रॉस आता है। यहाँ पे जैसे एक बच्चे के आधार ऑथेंटिकेशन नहीं है तो उसको करवाएंगे, इसका जन आधार ऑथेंटिकेट नहीं है वो करेंगे, फैमिली इनकम नहीं है वो करेंगे। तो फिलहाल तो हम बात करेंगे कि रिजल्ट किस प्रकार से हम अपडेट करेंगे। तो वापस हम चलेंगे यहाँ पे मेन्यू में, और यहाँ पर स्टूडेंट एलिजिबिलिटी के नीचे क्लास रिजल्ट फॉर स्कॉलरशिप ये दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे। और यदि आप यहाँ से नहीं जाना चाहते तो प्रभारी के लॉगिन पर भी ये ऑप्शन दिया गया है, जो छात्रवृत्ति के फॉर्म भर रहा है वहाँ पे भी ये मॉड्यूल आपको मिल जाएगा और स्कूल वाले लॉगिन पे भी मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ निर्देश हैं, इनको आप पढ़ लीजिए और उसके बाद नीचे क्लास सेलेक्ट करेंगे। जैसे नवी क्लास का देखना है तो सौ स्टूडेंट पे क्लिक करना है। ये सूचना केवल और केवल स्कॉलरशिप के लिए है, अन्य किसी भी मॉड्यूल से इसका कोई संबंध नहीं है। यहाँ पे देखिए जैसे पहला स्टूडेंट है तो यहाँ पे कैटेगरी आ रही है, जेंडर आ रहा है, टोटल मार्क्स कितने हैं और उसने कितने प्राप्त किए, ये चीज़ें आपको भरनी पड़ेगी। तो यहाँ पे टोटल मार्क्स यानी कितने का पेपर हुआ है और उसने कितने प्राप्त किए हैं। यदि उसके कोई ग्रेड आई है तो ग्रेड कौन सी आई है वो लिखनी है यहाँ पे, जैसे A B C D E तक ग्रेड है इसमें, वो लिखनी है। और एग्ज़ाम रिजल्ट पे क्लिक करना है, पास हुआ है या फेल है या पास विद ग्रेस है क्या, तो ये चीज़ें सेलेक्ट करेंगे हम। और उसके बाद ये सब चीज़ें भरने के बाद यहाँ पर एक्शन से उसको आप सेव करोगे। तो ये सभी स्टूडेंट के लिए आपको करना है और जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे दिए गए हैं सब के लिए आपको ये काम करना पड़ेगा जिनका रिजल्ट अपडेट नहीं है। तो इस मॉड्यूल के द्वारा आप अपडेट उनका रिजल्ट कर सकते हैं। कितने मार्क्स का पेपर है, कितने प्राप्त किए हैं, ग्रेड कौन सी आई है, पास है, फेल, ये सब भरने के बाद आप इसको सेव कर दोगे तो वहाँ पे रिजल्ट में क्रॉस हट जाएगा। अब आगे हम जानेंगे कि कौन-कौन सी योजनाएँ केंद्रीय परिवर्तित योजना हैं, यानी उनके लिए जन आधार में वो खाता जुड़ा होना चाहिए विद्यार्थी का जो आधार से सीड हो, यानी विद्यार्थी को पहले अपना खाता आधार से सीड करवाना पड़ेगा और वो ही खाता जन आधार में जुड़वाना पड़ेगा, तब जाके वो वहाँ पे स्कॉलरशिप में दिखाई देगा और उसमें ही स्कॉलरशिप आएगी। तो यहाँ पे जो ये लिस्ट है इसमें देखिए कौन-कौन सी केंद्रीय परिवर्तित योजनाएँ हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले आप चार नंबर पर है केंद्र परिवर्तित योजना प्रो मैट्रिक अनुसूचित जाति छात्रवृत्ति नौ से दस, और ये अनुसूचित जनजाति छात्रवृत्ति नौ नौ से दस। और इसके अलावा पाँच नंबर और छः नंबर देखिए केंद्र परिवर्तित योजना अंतर्गत प्रो मैट्रिक अन्य पिछड़ा वर्ग छात्रवृत्ति। फिर ये आठ नंबर वाली है केंद्र परिवर्तित योजना अंतर्गत सफाई से जुड़े स्वास्थ्य के लिए जोखिमपूर्ण जोखिमपूर्ण व्यवसाय में लगे व्यक्तियों के बच्चों के लिए छात्रवृत्ति, और ये एक से दस होती है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आप बारह नंबर पे केंद्र परिवर्तित योजना अंतर्गत उत्तर मैट्रिक अनुसूचित जाति छात्रवृत्ति ग्यारह से बारह, और ऐसे ही है एसटी के बच्चों के लिए नंबर तेरह। और यहाँ पे देखिए नंबर पंद्रह केंद्र परिवर्तित योजना अंतर्गत उत्तर मैट्रिक अन्य पिछड़ा वर्ग डीएनटी वर्ग छात्रवृत्ति ग्यारह से बारह, और ये ऐसे ही है।
केंद्र प्रवर्तित योजना अंतर्गत उत्तर मैट्रिक आर्थिक पिछड़ा वर्ग छात्रवृत्ति, यानी जो ई डब्ल्यू एस के बच्चे उनके लिए है। तो यहाँ पे आठ स्कीम ऐसी है जो केंद्र प्रवर्तित स्कीम है, यानी इनमें विद्यार्थी का खाता ही चलेगा जो आधार कार्ड से सीड हो, आधार नंबर उसमें जुड़े होने चाहिए, तब जाके उसमें छात्रवृत्ति आएगी। अन्य जितनी भी स्कॉलरशिप है वो जन आधार से जुड़े खाते में आ जाती है, तो उनके लिए ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। खास तौर पे ये समस्याएं आती है अपने नौ से बारहवीं तक के बच्चों के लिए, तो उनके जन उनके खाता संख्या बैंक अकाउंट में आपको आधार नंबर सीड करवाना होगा, आधार नंबर जुड़वाना होगा और वही खाता जन आधार में जुड़ा होना चाहिए। नीचे नीचे यहाँ पे लिखा है केंद्र प्रवर्तित छात्रवृत्ति योजनाओं में बैंक खाता विद्यार्थी के नाम से एवं आधार सीड होना अनिवार्य है, यानी विद्यार्थी का खाता ही चलेगा जो आधार से सीड हो। तो छात्रवृत्ति से संबंधित जो जून में निर्देश आए थे उनमें साफ ही लिखा है कि केंद्रीय प्रवर्तित छात्रवृत्ति योजनाओं में विद्यार्थी के बैंक खाते आधार सीड करवाने एवं विभिन्न छात्रवृत्ति एवं प्रोत्साहन योजनाओं के व्यापक प्रचार प्रसार हेतु। तो यहाँ पे साफ लिखा है अपने अधीनस्थ विद्यालयों को विभिन्न छात्रवृत्ति एवं प्रोत्साहन योजनाओं की जानकारी से संबंधित फ्लेक्स बैनर नोटिस बोर्ड पर अथवा ऐसे स्थान पर जहाँ विद्यार्थी एवं विद्यालय आने वाले आगंतुक इस सूचना को स्पष्ट देख सके अथवा दीवार पर पेंट से लिखवाकर योजनाओं की सूचना प्रदर्शित करने हेतु निर्देशित करें। तो ये काम करना था अपने को, आधार जो विद्यार्थी का बैंक खाता है उसमें आधार जुड़वाना है, तब जाके केंद्र प्रवर्तित योजनाओं का लाभ उसको मिलेगा। आधार ऑथेंटिकेशन होना जरूरी है। अब हम जानते हैं तीसरी चीज़ कि जो विद्यार्थी ऑटो अप्लाई हो चुके हैं उन्हें किस प्रकार से रिजेक्ट करेंगे। तो कई फॉर्म आपको वहाँ पे ऐसे मिलेंगे जो ऑटो अप्लाई हो चुके हैं और यदि 10 दिन तक आपने ध्यान नहीं दिया है तो वो ऑटो फॉरवर्ड भी हो जाएंगे, ऑटो लॉक हो जाएंगे। तो जैसे अब तक कुल 103 फॉर्म भरे जा चुके हैं, ये सभी फॉर्म ऑटो अप्लाई के जरिए भरे गए हैं। हमने इतने फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं, एक फॉर्म उनमें से लॉक भी हो चुका है। तो ये चीज़ें हमको ध्यान रखनी है। तो किस प्रकार से रिजेक्ट करें, रिजेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई और रिजेक्ट के ऑप्शन पे चलना है। इसके बाद यहाँ से क्लास सेलेक्ट करनी है और यहाँ पे शो स्टूडेंट पे क्लिक करना है। अभी फ़िलहाल यहाँ पे जो ऊपर ऊपर जो टिक हो रहा है वो हो रहा है यहाँ पे एलिजिबल पे। आपको यदि अप्लाई देखने हैं तो अप्लाई पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर लेते हैं, नीचे क्लास सेलेक्ट करेंगे तो जो भी विद्यार्थी यहाँ पे अप्लाई हो चुके हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। अब यदि मान लो पहला विद्यार्थी ही है, ये ऑटो अप्लाई हुआ था इकतीस तारीख को और सात दिन के बाद में ये ऑटो फॉरवर्ड हो जाएगा। यहाँ पे दिनों की संख्या आ रही है, सात दिन बाद में ऑटो फॉरवर्ड हो जाएगा। यहाँ से इसको व्यू कर सकते हैं और यदि हमें रिजेक्ट करना है तो पहले यहाँ से इसको डिलीट करना होगा। तो पहले हम इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे।
डिलीट करने के बाद वापस चलेंगे हम ऊपर एलिजिबल के अंतर्गत, यहाँ पे जो तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं तो एलिजिबल पे क्लिक करेंगे तो वो विद्यार्थी वहाँ पे दिखाई देगा आपको। क्लास सेलेक्ट कर लेंगे, नीचे बच्चों की लिस्ट आ जाएगी। ठीक है, हम चलेंगे राइट साइड में सबसे, और यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। जिस भी विद्यार्थी को आपको रिजेक्ट करना है तो यहाँ पे रिजेक्ट में क्लिक करोगे और यहाँ पे कमेंट लिखोगे कि रिजेक्ट किस वजह से किया जा रहा है। बिना वजह से विद्यार्थियों के फॉर्म रिजेक्ट नहीं करने हैं। यदि आपके पास उचित कारण है तो रिजेक्ट किया जा सकता है और अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई करें। तो धन्यवाद साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।